आईए एक और फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं हम अपने चैनल पर और आप में से बहुत सारे बच्चों को यह परिसानी हो रही है कि आपण लेटर नहीं आया ज्वाइनिंग का डेटा आ गया पहले या आपण लेटर में देर हो रहा है या इसका सिधा सिधा अर्थ है क कि आप थोड़ा सा पेसिंस लूज कर रहे हैं केप जेमिनी को या कोई भी आईटी सेक्टर को अभी बिलकुल मास लेवल में हायर चाहिए वो हायर कर रहे है ठीक है और आपको पेसिंस इसलिए रखना पड़ेगा हो सकता है हमने पहले एक वार वीडियो बना की बताया है कि केप जेमिनी का रैंडम ली मेल आता है और मैक्सिमम जो इस्तिती है उसकी ओ ज्वाइनिंग डेट पॉस्पॉन करते हैं नेक डेट पर तो ज्वाइनिंग बिलकुल होगा आपका ठीक है अगर ऑन बोर्ड में वेरिफिकेशन आप डोक्मेंट्स डाले हैं वेरिफिकेशन क हैं न्यूज में इम अधा है कि यह लगबग अभी सिkind थाउजन इंप्लाइज रिक्रुइट करेंगे यादि हायर करना है 60,000 इंपलाइज जो केप जेमिनिंग को हायर करना है और अभी यह बहुत पीजे हैंสितित हाउजन से बहुत पीजे हैं यया हाफ भी नहीं कर पाए हैं अभी 30,000 के लेवल में नहीं पहुंचे हैं इसे लगातार हाइरिंग इनका चलेगा दूसरी बात है इनका जो अभी ग्राउंड लेवल है आप देखेंगे जब इंडिया में तो इंडिया में टोटल लगवा 50% से ज़्यादा इनके इंप्लाइए ह इसने कहा है इन्होंने कि हम 60,000 लेंगे अब इसके बात क्या है कि देखें ग्लोबली इनके पास 3,25,000 इंप्लाइए हैं आफ अप अप देम आर इन इंडिया आप उमीद कर सकते 170 से ज़्यादा इंप्लाइए 1,70,000 से ज़्यादा इंप्लाइज इंडियन है यानि इंडिया के हैं and we continue to see good headcount growth यार्डी टोल इकोनोमिक टाइम्स the new hire will be a mix of freser hiring and lateral talent ठीक है असपस्ट है lateral भी लेंगे freser भी लेंगे तो आप जो mail आपका आया है interview आप पास कर चुके हैं आप document अपना दे चुके हैं तो आप एकदम easy mood में रहें आपको joining मिलेगा इसलिए कहीं भी आपको tension लेने की जरुवत नहीं है ठीक है with a focus on emerging areas like 5G and quantum ही said बस simple हम आपको बता देते हैं कि इनका एक और digital platform के साथ emerging हुआ है और वो 5G platform है so आपको job मिलेगा इसलिए बहुत सारे आ रहे थे comment में हमसे पूछ रहे थे कोई what step में message डाले हैं बहुत सारे बच्चों ने call किया है तो हम उनको जहां तक हम पता कर पाते हैं या जहां तक मुझे मालूम है आपको बतानी की कोशिश करते हैं so यहां देखे लिखा है Cape Gemini had launched a 5G lab in India last year in partnership with Erikson Erikson भी बहुत बड़ा एक company थी और अभी उसका पहले form mobile बगरा भी आता था अभी उनके साथ partnership है Erikson बहुत global company है और बहुत बड़ी company है it is seeing a lot of traction Yardi said we have been working with some of the global and Indian service providers to build industry huge cases on 5G he said so आपको मिल जाएगा और फिर भी आपको कोई problem हो तो हम number बार बार देते हैं आपको आप call कर सकते हैं नहीं तो message कर सकते हैं thank you